जेपी सीमिन फैक्टरी के अंदर पंफ हाउस में काम करते समय 28 साल के युवक्त रमेश सिंग कंभीर रूप से खायल हो गये थे उनको रीवा के संजय गांदी इस्पताल में भर्ती कराया गया था जहां आज उनकी मौत हो गई शब को पोस्मोटम कराकर शब को परीजनों के हवाले करने की अस्पताल प्रवंदन कर रहा है तयारी जेपी सिमेंट फैक्टरी में पंप आउट साथसे में गंभीर रूप से घायल रमेश सिंग की इलाज के दौरान रीवा के संजय गांदी इस्पताल में मौत हो गई रीवा जेपी सिमेंट में काम करते वक अठाइस साल का यूवक कंभीर रूप से घायल हो गया था उसे 27 सितंबर को संजय गांदी अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराय गया था जहां आज उसकी मौत हो गी रमेज सिंग पिता सोबनाथ सिंग उम्र 28 साल गड़वा थाना चुराटा का रहने वाला था जेपी सिमेंट के पंप हाउस में काम किया करता था 27 सितंबर को पंप हाउस में काम करते समय पंप हाउस के अंदर ही फंसने के बज़े थे उसको गंभीर रूप से चोटे आएंगी फैक्ट्री प्रबंदन इलाज के लिए रीवा के संजय गांदी अस्पताल लेकर आया था जहां पर आज उसकी मौत हो गई फिल्हाल संजय गांदी अस्पताल में रमेश सिंग के सौका पोस्ट मार्टम किया जा रहा पोस्ट मार्टम के बाद शौको पर जैनों के हवाले कर दिये जाए खाल के दिनों में फैक्री प्रबंदन की यह एक बड़ी लापरवाही सामने है परिजनों की माने तो रमेश सिंग पंप हाउस के अंदर काम कर रहे थे उसी दौरान इंजीनियर की लापरवाही की वज़ा से पंप हाउस को चालू कर दिया गया जिसकी वज़े से यह हाथसा हो गया हाला कि फैक्ट्रियों के हाथसे की खबरें बहुत कमी चंकर बहार है फैक्ट्री प्रबंधन इन सारी घटनाओं को बहतर चरीके से मैनेज कर लेता है जैसा कि रमेश सिंग के मामले में कहा जा सकता है रमेज सिंग के परिजनों को फैक्री प्रबंदन से कोई भी सिकायट थे वह इसको हाथ समान कर भी चल रहा पूरे घटना करम को लेकर हमने रमेज सिंग के परिजन को पात उनका भी कहना था जेपी सिमेंट के अंदर पंप हाउस में काम करते समय कंभीर रूप से खायल हो गए थे उनको इलाज के लिए संजय गांदी अस्पताल लाया गया था जहां पर दो दिन एडमिट रहने के बाद उनकी मौत हो गई करते गांदी रहे गए और इंजिनियर ने चालू करवा दिया थिर वहां वहां से चालू करवा दिया तो गाड लड़ा और दूटाटके से सर में पंगी सिर्वेजिट ने आपका क्या नाम है मेरा नाम उनेश सी आपके भाई का कमपनिये ने किसी तरीके की मदद की किस तरीके दो तरीके की हुए सानी तरीके की मदब की जितना उससे होता है